Hello friends, you are welcome in million concepts of English. हम विलियम शेक्सपियर के फेमस प्लेज की फेमस स्पीचेस पढ़ रहे हैं। Othello, Antony and Cleopatra, Twelfth Night पढ़ चुके हैं। हैमलेट का हम फर्स्ट पार्ट पढ़ चुके हैं एक्ट सेकंड तक, क्योंकि प्ले बड़ा था इसलिए हम एक बार में नहीं पढ़ पाए इसको। आज हम पढ़ेंगे Famous Speeches From Hamlet का पार्ट सेकंड। ये एक्ट थर्ड से शुरू है। ये पहली जो स्पीच है, we are oft to blame in this. अक्सर हम बड़े लोगों को इस बात का दोषी ठहराया जाता है। तो किस बात का दोषी ठहराया जाता है इसको समझते हैं। देखिए, पोलोनियस पहले ही बता चुका है किंग क्लॉडियस को कि हैमलेट के पागलपन के पीछे का जो कारण है वो ओफिलिया का प्यार है। तो किंग कहता है कि हम और तुम मिलकर छिपकर देखेंगे कि हैमलेट ओफिलिया के सामने कैसा स्ट्रेंज बिहेवियर करता है और उसके पागलपन का आखिर कारण क्या है, हम जानने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए व्यवस्था की जाए कि ओफिलिया और हैमलेट को अकेले में मिलने दिया जाए, तो उस बात की व्यवस्था की जाती है। तो पोलोनियस ओफिलिया को समझाता है, क्या कहता है कि तुम इस कमरे में बैठ जाओ और एक किताब पढ़ो, और किताब पढ़ने से तुम अपने अंदर के जो विचार हैं उनको छिपा सकती हो और अपने आप को व्यस्त दिखा सकती हो, ताकि हैमलेट आएगा तो तुम्हारे वास्तविक विचारों को पढ़ नहीं पाएगा। तब कहता है कि we are oft to blame in this, कि हम बड़े लोग अक्सर इस बात के दोषी होते हैं। It is too much proved, और ये बात काफ़ी हद तक सिद्ध भी हो गई है कि that we with devotions विशेष। तो डिवोशंस विशेष का यहाँ पर अर्थ है कि हम अपने विशेष माने चेहरा होता है कि हम अपने श्रद्धा भरे जो चेहरे से एंड पायस एक्शंस, और हम अपने अच्छे अच्छे एक्शन करके यानी कि सद्गुणों से, we do sugar over. Sugar over का मतलब होता है हम मीठी मीठी बातों से छिपा लेते हैं the devil himself, अपने अंदर के शैतान को। अब समझिए, बोले अक्सर हम बड़े लोगों को इस बात का दोषी ठहराया जाता है कि हम अपने बनावटी श्रद्धा से और सद्गुण भरे एक्शन से और मीठी मीठी बातों के द्वारा अपने अंदर के शैतान को, अपने भीतर की बुराइयों को बाहर नहीं आने देते। कहने का अर्थ है कि हम बड़े लोग एक प्रकार का हिपोक्राइट टाइप का व्यवहार करते हैं, यानी कि हमारे अंदर बहुत कुछ छिपा होता है, फिर भी हम अपने अच्छे गुणों को प्रदर्शित करके, चेहरे पर बनावटीपन ला करके हम उन विचारों को छिपा जाते हैं। तो यही बात किंग क्लॉडियस छिपा हुआ सुनता है। तो कहता है, क्या कहता है? ओ it is too true, ये तो काफ़ी सत्य बात है। ये एसाइड है किंग क्लॉडियस की, किंग क्लॉडियस की एसाइड है, अलग हटके बात करता है कि इट इज टू ट्रू, ये काफ़ी सत्य बात कह रहा है Claudius, sorry Polonius. How smart a lass that speech, कि ये स्पीच जो क्लॉडियस बोल रहा है कितना गहरा प्रहार कर रही है, डथ गिव माई कंसाइंस, मेरी अंतरात्मा पर, यानी मेरी अंतरात्मा पर कितना गहरा व्यवहार जो है प्रहार कर रही है। तो ये जो लाइन है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन्स हैं, तो ये स्पीच उसके जो अपराध है उसका बोध कराती है। तो क्या कहता है? द हरलॉट्स चीक, जो बेश्या के गाल हैं, ब्यूटीफाइड विद प्लास्टरिंग आर्ट, जो कि मेकअप के द्वारा सजे होते हैं, is not more ugly to the things that it helps it, तो उसके गाल इतने भी बदसूरत नहीं होते जितने कि वो इससे प्रसाधन से सजाती है, इतनी भी जरूरत नहीं पड़ती। देन इज माई डीड, जितनी कि मेरे कर्म है। मोस्ट पेंटेड बर्ड्स, जिनको मैं काफ़ी पेंटेड बर्ड से यानी कि बनावटी विचारों से छिपा जाता हूँ। ओ हैवी बर्डन, हे भारी बोझ, अपराध का भारी बोझ जो मेरे अंतरात्मा पर है। तो यहाँ पर समझिए किस किस से कंपेयर कर रहा है। हरलोट के चीख से तुलना कर रहा है अपने कार्यों की, और जो मेकअप है, प्लास्टरिंग आर्ट है, उसको तुलना कर रहा है अपने पेंटेड बर्ड की। तो कह रहा है उसके जो अपराध हैं वो वेश्या के बदसूरत गालों से भी ज़्यादा बदसूरत है। तो जिसको वेश्या अपने सुंदर मेकअप से सुंदर बनाती है, तो मैं भी अपने अपराधों को अच्छे अच्छे विचारों के द्वारा जो है छिपाने की कोशिश करता हूँ।
ये बहुत फेमस स्पीच है क्योंकि और ये फोर्थ सोलिलोकी है हैमलेट की। आप जानते हैं कि ओफेलिया कमरे में बैठी हुई है क्योंकि अकेले में मिलने की व्यवस्था की जाती है और हैमलेट उधर से आता है तो इस सोलिलोकी को बोलता हुआ आता है। तो क्या कहता है? To be or not to be, that is the question. मैं मरूं या ना मरूं, अपने जीवन का अंत करूं या ना करूं, दैट इज द क्वेश्चन. यही तो मेन समस्या है। Whether it is nobler in the mind to suffer, क्या ये अच्छा रहेगा कि मैं अपने मन में मुसीबतें सहता रहूं। The sling and arrows of outrageous fortune, जो निर्दयी भाग्य ने मेरे ऊपर, देखिए स्लिंग को बता दूं गुलेल का प्रहार होता है और एरो माने तीरों का प्रहार, जो निर्दयी भाग्य, निर्दयी दुर्भाग्य कह सकते हो, मेरे मन पर, मेरे जीवन पर मुसीबतें ला रहा है, तो क्या उन मुसीबतों को मैं सहता रहूं, या to take arms against the sea of trouble, या इन मुसीबतों के अनंत सागर पर, जो बहुत सागर जैसी मुसीबतें हैं उनके विरुद्ध में खड़ा हो जाऊं, and by opposing and them, और अपने आप को समाप्त करके उन मुसीबतों को समाप्त कर सकूं। तो बोले मैं इसी ऊहापोह में वो सोच रहा है। फिर अगले सोचता है, क्या कह रहा है, टू स्लीप और टू डाई और टू स्लीप, यानी कि सोना एक प्रकार की नींद है, नो मोर, इससे बढ़कर कुछ नहीं है। And by a sleep to say we end, और ऐसा कहा जाता है कि जब हम सो जाते हैं तो सोने के बाद हम समाप्त कर देते हैं द हार्ट अटैक, अपने दिल के दर्द को, अपने मुसीबतों को। एंड थाउजेंड्स नेचुरल शॉक, और हजारों उन जो प्रकृति हमारे ऊपर मुसीबतें आती हैं वो भी नींद उन चीज़ों को समाप्त कर देती है। दैट फ्लैश इज हियर टू, जो हमारा शरीर उनको सहता है। तो कह रहे हैं कि जब नींद आती है तो नींद से हमारे मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार के कष्ट जो है काफ़ी हद तक दूर हो जाते हैं। इट इज अ कंज्यूमेशन, तो ये एक प्रकार का कंज्यूमेशन मीन लक्ष्य है, डिवोटी टू बी विश्ड, जिसकी तत्परता से इच्छा की जाती है। ये वांछित लक्ष्य है जो हम प्राप्त करना चाहते हैं। फिर अगले कह रहे हैं टू डाई टू स्लीप, मरना जो है एक प्रकार की नींद ही तो है।
To sleep perchance to dream. अगर ये नींद है, यानी कि मरना अगर एक प्रकार की नींद है, तो परचांस टू ड्रीम, तो नेचुरल है कि इसमें स्वप्न भी आते हैं। आए देयर इज ए रब, यही तो परेशानी है, रब का मतलब परेशानी। For that sleep of death what dreams may come, कि अगर हम मृत्यु की इस नींद में ये नहीं पता लगा लगेगा कि किस प्रकार के सपने आएंगे, तो हो सकता है भयानक सपने आ जाएं और हो सकता है अच्छे सपने आ जाएं। इन दोनों प्रकार के चांस बने रहते हैं। When we have shuffled off this mortal coil, जब हम अपनी इस मॉर्टल कॉइल को, अपने शरीर को इस नींद से बदले चिर निंद्रा में सोना चाहते हैं, यानी कि मौत की नींद में सोना चाहते हैं, must give us a pause. तो यही विचार जो है कि कौन से सपने आएंगे, हमको एक पॉज दे देते हैं, हमको मौत लाने से रोक देते हैं, मरना नहीं चाहते। There is the respect that makes calamity of so long life. तो यही कारण है कि हम अपने जीवन की मुसीबतों को काफ़ी लंबे समय तक सहते रहते हैं और अपनी मृत्यु का वर्णन नहीं करते, यानी कि सुसाइड नहीं करते। तो यानी कि एक प्रकार की यही विचार कि ऐसा ना हो, ऐसा ना हो, ऐसा ना हो, तो इसी कारण हम मौत को जो है वो टालते रहते हैं, यानी कि आत्महत्या नहीं करते। अगले वो क्या कह रहा है, ये लास्ट पंक्तियां हैं इसकी सोलिलोकी की। द कंसाइंस दैट मेक का, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। द कंसाइंस, कंसाइंस का मतलब यही अनुमानित विचार, कंसाइंस का मतलब यही अनुमानित विचार कि आगे भविष्य में क्या होगा। तो देखिए इन पंक्तियों में जीवन का वास्तविक दर्शन है, जो वास्तविक में लोग सोचते हैं, क्या सोचते हैं, मनुष्य अपने आगे पीछे सोचता है कि ऐसा करूं तो ये होगा, वैसा करूं तो वो होगा। इसी ऊहापोह में वो कुछ सही करने का निर्णय नहीं ले पाता। तो कह रहा है कि thus conscience doth make coward of us, यही अनुमानित विचार हम सबको कायर बनाते हैं। एंड दस, और इस प्रकार the native hue of resolution, जो हमारे निर्णय का नेटिव ह्यू है, यानी कि असली उद्देश्य है, Is sickled over, वो जो है कमजोर पड़ जाता है। सिक का मतलब, अ, बीमार पड़ना, ये कमजोर पड़ जाता है। With the pale cast of thought, यानी कि विचारों के पीलेपन से, यानी कमजोर विचारों के पीलेपन से यही जो हमारा निर्णय लेना चाहते हैं वो भी धीमा पड़ जाता है। And enterprises of great pitch and movement, और जो हमारा व्यवहार है, जो हम निर्णय लेना चाहते हैं या जो कुछ आगे करना चाहते हैं, ग्रेट पिच एंड मूवमेंट, तो ग्रेट पिच एंड मूवमेंट का मतलब है कि हमारी जो महत्वाकांक्षाएँ हैं, हमारे जो आवेग हैं की जो धारा है, with this regard their currents turn away, तो हमारे महत्वाकांक्षाओं की धारा, हमारे विचारों की धारा वो मुड़ जाती है, यानी कि हम रास्ता बदल देती है। And loss the name of action, और हम एक्शन करना भूल जाते हैं। तो कहने का मतलब है कि हमारे जो संकल्प हैं उनमें निष्क्रियता का पीलापन आ जाता है। हमारी उठती हुई जो आकांक्षाएँ हैं, हमारी उठती हुई जो आकांक्षाएँ हैं और जो शक्तिशाली अंतःप्रेरणा है, उनकी धाराएँ गलत मोड़ ले लेती हैं। और हम अत्यधिक चिंतन के कारण बहुत ज़्यादा चिंता करते हैं, कंसाइंस करते हैं उन बात पे, तो वे निराशा और कुंठा में बदल जाती हैं और गायब हो जाती हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्पीच है। ये स्पीच हैमलेट की है जो वो ओफेलिया से कहता है, क्योंकि ओफेलिया के पास पहुँच जाता है। तो ओफेलिया हैमलेट से उसके हालचाल पूछती है कि कैसे इतने लंबे समय तक कैसे रहे, वो कहता ठीक रहे। और उसके हैमलेट के दिए गए उपहारों को ओफेलिया वापस करना चाहती है, तो हैमलेट वापस नहीं लेता है। तो उससे कहता है कि तुम बहुत नेक लेडी हो और सुंदर भी हो। तो यहाँ पर हैमलेट नेकी और सुंदरता दोनों की व्याख्या करता है। तो ये उसकी स्पीच है। क्या कहता है? आ ट्रूली, ये सच है, for the power of beauty will sooner transform honesty from what it is to be ward than. Ward का मतलब है गंदा बना देना। तो बोले ये सुंदरता है जो हमारी नेकी को, ईमानदारी को जो है बदी में यानी कि बुराई में परिवर्तित कर देती है। Then the force of honesty can translate beauty into likeness, बजाय उसके कि जो ईमानदारी है या नेकी है वो सुंदरता को जो है लाइकनेस उसके मुकाबले बदले। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि सुंदरता नेकी को बुराई में बदल सकती है, लेकिन जो बुरा नेकी है वो भी सुंदरता को अच्छाई में बदल सकती है, लेकिन इनमें बुराई जो बुराई है वो ज़्यादा शक्तिशाली होती है, वो जल्दी बदल देती है। दिस वॉज समटाइम्स पैराडॉक्स, ये बात कभी एक विचित्र बात हुआ करती थी, लेकिन अब ये बात जो है but now that the time gives it proof, लेकिन समय ने अब इसको सिद्ध कर दिया है। अगली स्पीच है, जब विचित्र बातें करता है हैमलेट तब ओफिलिया उससे कह सोचती है, ये मन मन में सोचती है, क्या कहती है, O what a noble mind is here overthrown, कि हैमलेट की स्थिति को देखकर कहती है कि वो एक नेक दिमाग जो है, एक नेक मस्तिष्क जो है वो बर्बाद हो गया। The courtier soldier scholar eye tongue sword, उसमें एक, उसके भीतर एक दरबारी था, एक सैनिक था, एक विद्वान था। आई टंग सोर्ड, यानी कि उसमें बहुत सारे लोगों का समावेश था, यानी बहुत गुणों का समावेश था हैमलेट में। The expectancy and rose of the fair state, यानी कि वह हमारे राष्ट्र का गौरव और आशा था। The glass of fashion and the mould of form, the glass of fashion, fashion यानी कि लोग, लोगों के लिए वह फैशन का प्रतीक था, यानी कि लोग उसको देखकर फैशन करते थे। एंड मोल्ड ऑफ फॉर्म, और अपनी आकृति को यानी कि उसी के धारण तरह बनना चाहते थे। यानी कहने का मतलब है वो एक प्रतिमान था, वो एक मॉडल था। The observed of all observe observers, जो लोग देखने वाले थे वो भी उसको देखकर अपने आप को ढालते थे। क्वाइट क्वाइट डाउन, अब पूरी तरह से वो, वो बर्बाद हो गया है। तो ये बातें वह सोचती है उसके चेहरे को देख करके, उसके हाव भाव को देख करके। ये क्लॉडियस पोलोनियस से कहता है, madness in great one must not unwatched go. देखिए किंग क्लॉडियस पोलोनियस हैमलेट की स्थिति को देखते हैं तो किंग क्लॉडियस ये निर्णय लेता है कि हैमलेट को जल्दी ही इंग्लैंड वापस भेज दिया जाएगा, क्योंकि इसके हैमलेट के जो पागलपन के पीछे कोई ना कोई भाव छिपा हुआ है। अगर वो अंदर की भावना उजागर हो गई तो हो सकता है कि वह राज्य के लिए खतरनाक हो, उसके लिए खतरनाक हो। तो फिर कहता है कि madness in great ones must not be unwatched go, कि महान व्यक्तियों का जो पागलपन है उसको अनदेखा नहीं किया जा सकता, यानी कि उसको ऐसे ही छोड़ा नहीं जा सकता।
ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है, ये होरेशियो और हैमलेट के बीच की है। हैमलेट होरेशियो की प्रशंसा करता है, तो कहता है कि मेरी आत्मा ने तुम में एक आदर्श व्यक्ति पाया है जो प्रसन्नतापूर्वक अपने जीवन की मुसीबतों से मुकाबला करता है। होरेशियो से हैमलेट कहता है। फिर क्या कहता है, blessed are those whose blood and judgement are so well commingled. वे लोग वास्तव में कितने खुश होते हैं, ब्लेस्ड आर दोज कितने खुश होते हैं, हुज ब्लड यानी कि जिनकी वासना, एंड जजमेंट और जिनकी बुद्धि, यहाँ पर इसका अर्थ बुद्धि है, आर सो वेल कमिंगल्ड यानी कि उनमें काफ़ी इन चीज़ों का सम्मिश्रण होता है, यानी कि उसकी बुद्धि और वासना काफ़ी संतुलित होती है। That they are not the pipe of fortune's finger, और वे लोग भाग्य के हाथों बांसुरी नहीं बनना चाहते, यानी कि भाग्य उनको अपनी उंगलियों पर नहीं नचाता। To sound what she please, यानी कि भाग्य के अनुसार वो उठते हैं, भाग्य के अनुसार बैठते हैं, यानी भाग्य उनको चलाता है। तो ऐसे लोगों को भाग्य नहीं चलाता, यानी कि वो भाग्य की हाथों कठपुतली नहीं होते। बोले give me that man that is not passion slave, मुझे ऐसा व्यक्ति बताओ जो अपनी भावनाओं का दास नहीं है। हैमलेट की ये सोलिलोक्वी है। आप जानते हैं कि इसके बाद, इसके तुरंत बाद हैमलेट अपनी माँ से मिलने की सोचता है, क्योंकि ये जो स्पीच है माउस ट्रैप और जिसे कहते हैं the murder of Gonzago, play समाप्त हो चुका है। एक्चुअल में उसको पता लग चुका है कि वास्तव में ये लोग दोषी हैं, तो वह अपनी माँ से मिलकर के, यानी कि क्वीन जर्ट्रूड से मिलकर के स्थिति को साफ करना चाहता है और उसको कहता है कि मैं उसको काफ़ी सुनाऊँगा, उल्टी सीधी सुनाऊँगा। तो उल्टी सीधी सुनाने के लिए देखिए काफ़ी कड़े शब्द प्रयोग करने के लिए वो कहता है। तो कहता है O heart lose not thy nature, हे हृदय अपने माँ के प्रति जो मेरा स्वाभाविक प्रेम है वो खो ना जाए। तो दाई नेचर का मतलब एक पुत्र का अपने माँ के प्रति जो प्रेम रहता है, जो सम्मान रहता है, वो ना खोए। Let not ever thy soul of Nero, तेरे अंदर कभी भी नीरो की सोल ना आ पाए। तो देखिए नीरो जो है वो रोम का शासक था, यानी कि चौवन एडी से लेकर के इसने 68 सेंचुरी तक यानी एडी तक शासन किया था। आपको बता दें, सुना होगा आपने कि जब रोम जल रहा था तो नीरो बंसी बजा रहा था। नीरो के बारे में थोड़ा बता दे रहे हैं। देखिए, नीरो रोम का शासक था और अपनी माँ का वो कत्ल कर देता है। तो मातृ हत्या का जो निंदनीय अपराध है वो नीरो करता है। और ये कैसा कहा जाता है कि नीरो ने खुद रोम में आग लगवाई थी और जब आधा रोम जल रहा था तो पहाड़ी पर बैठकर नीरो जो है वो बांसुरी बजा रहा था। तो कह रहा है कि मेरे अंदर नीरो की आत्मा ना आ पाए, यानी कि मैं नहीं चाहता कि मैं नीरो की तरह अपने माँ का कत्ल करूँ। Enter this firm bosom, let me be cruel not unnatural. मुझे निर्दयी तो बनना है, लेकिन मुझे अपराधी को दंड देने के लिए निर्दयता तो दिखानी है, लेकिन मैं अननेचुरल नहीं होना चाहता, यानी कि माँ पर कोई घातक प्रहार करना नहीं चाहता। तो यहाँ से स्पीच पूछी जाती है। क्या पूछी जाती है? I will speak daggers to her but use none, यानी कि मैं घातक शब्दों का प्रयोग करूँगा लेकिन घात नहीं करूँगा। यानी कि मैं अपने माँ के प्रति खंजर का तो प्रयोग करूँगा, नहीं खंजर जैसे शब्दों के का तो प्रयोग करूँगा लेकिन खंजर का प्रयोग नहीं करूँगा। यानी कि उसको बातों से तो घायल करूँगा लेकिन खंजर से घायल नहीं करूँगा। My tongue and soul in this be hypocrite, इस मामले में मेरी आत्मा और मेरी जो जुबान बोलेगी उन दोनों में बहुत ज़्यादा बहुत अंतर होगा। How in my words so ever she sent, मेरे शब्दों से वो काफ़ी सेंट होगी यानी कि शर्मिंदा होगी। To give them seal never, लेकिन जो मेरे विचार होंगे मैं उन पर मोहर नहीं लगाऊँगा। कहने का मतलब है एंड माई सोल कंसेंट, जो मेरे आत्मा की सहमति होगी। तो यहाँ ये कहना चाह रहा है कि मैं अपने शब्दों से तो उसको घायल करूँगा लेकिन शारीरिक रूप से उसे किसी भी प्रकार की चोट नहीं पहुंचाऊँगा। अगली स्पीच, ये भी बहुत सुंदर स्पीच है रोजन क्रेट से। देखिए रोजन क्रेट्स और गिल्डन स्टर्न दो हाफ मैन कहे जाते हैं। तो जब हैमलेट का पागलपन किंग क्लॉडियस को पूरी तरह पता लग जाता है तो वो चाहता है कि उसको इंग्लैंड भेज दिया जाए और वहाँ इंग्लैंड के राजा के द्वारा उसको मरवाना चाहता है। तो वो कहता है रोजनक्रेट्स और तुम जो है उसको इंग्लैंड लेके जाओ, क्योंकि वह देश के लिए काफ़ी घातक है और मेरे लिए काफ़ी घातक है। तब ये रोजनक्रेट्स स्पीच बोलता है, तो क्या कहता है, बहुत सुंदर है, इसलिए यहाँ पर ली गई है। The siege of majesty, siege का मतलब मृत्यु, एक राजा की मृत्यु। डाइज नॉट एलोन, बोले जब एक राजा मरता है, जब एक राजा मरता है, डाइज नॉट एलोन, तो राजा अकेला नहीं मरता, but like a gulf doth draw what near with it, बल्कि राजा का मरना उस एक भंवर के समान होता है। जब भंवर घूमता है तो अपने आसपास की सारी चीजों को वह अपने अंदर समेट लेता है। तो राजा की मृत्यु अकेले नहीं आती, जब राजा की मृत्यु होती है तो उसके साथ बहुत सारे लोग चपेट में आ जाते हैं। और it is a massive wheel, राजा की मृत्यु एक उस विशाल पहिए की तरह होती है, फिक्स्ड ऑन द समिट, जो एक चोटी पर गढ़ा हुआ होता है, ऑफ द हाईएस्ट माउंटेन, सबसे ऊँचे पहाड़ पर। तो राजा एक उस विशाल पहिए के समान है जो एक ऊँची पहाड़ी की चोटी पर फिक्स्ड है। To whose huge spokes ten thousand lesser things are mortised and adjoined, जिसमें हजारों स्पोक्स, हजारों जो स्पोक्स हैं वो मोर्टाइज हैं, मोर्टाइज माने उसके छेद में फिट है, एंड एडजॉइन और जुड़ी हुई है। तो यहाँ पर कह रहे हैं राजा की तुलना कर रहे हैं पहिए से, और जो बहुत सारी स्पोक्स हैं, हजारों स्पोक्स हैं, वो प्रजा है जो उससे जुड़ी हुई है। विच व्हेन इट फॉल्स, जब ये पहिया नीचे गिरता है, ईच स्मॉल अनेक्समेंट्स, और इसके छोटे छोटे जो अनेक्समेंट जोड़ हैं, पैटी कॉन्क्वेंस, और इसके छोटे छोटे जो परिणाम है, अटेंड द ब्लास्ट्रस रुइन, बहुत बड़ा बर्बादी लेकर आता है। तो कहने का मतलब यह है, never alone did the king sigh, बोले राजा अकेले आहें नहीं भरता, बट विद जनरल ग्रोन, बल्कि उसके साथ पूरे आम जनमानस में आम जनमानस में विनाश आता है। तो रोजनक्रेट्स की स्पीच है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सोलिलोकी है किंग क्लॉडियस की, बहुत सुंदर है। देखिए, किंग क्लॉडियस प्रार्थना करने जाता है, ईश्वर की प्रार्थना करता है, तो कहता है माई ऑफेंस इज रैंक्ड, मेरे अपराध काफी ऊँचे हो गए हैं, यानी कि काफी ऊपर तक उठ गए हैं। इट स्मेल्स टू हेवन, और इतने ऊँचे उठ गए हैं कि इसकी महक जो है, इसकी दुर्गंध कह सकते हो, स्वर्ग तक पहुँच रही है। It has the primal eldest curse, इसने सबसे बड़ा प्राइमल कर्स किया है। अ ब्रदर्स मर्डर, इसके ऊपर एक, upon it a brother's murder, इसके ऊपर एक भाई की हत्या का अपराध है। तो बता दें, बाइबल में भाई की हत्या को सबसे पहला अपराध कहा गया है, क्योंकि एडम के दो पुत्र होते हैं, एक होता है क्लेन और दूसरा होता है एबेल। तो क्लेन एबेल की हत्या कर देता है। ये बात आपको पैराडाइज लॉस्ट की बुक इलेवेंथ में भी, सॉरी बुक ट्वेल्थ में देखने को मिलेगी। तो ये पहला अपराध माना जाता है भाई की हत्या का। फिर वो कहता है इसी सोलिलोकी में, what if this cursed hand were thicker than itself with brother's blood. बोले इसमें भाई के ब्लड लगा है और उसके अपराधों से ये हाथ जो है काफी भारी हो गए हैं। Is there not rain enough in the sweet heaven to wash with white as snow. क्या स्वर्ग में इतनी या आकाश में इतनी पर्याप्त वर्षा नहीं है जो इन हाथों को धुल करके बर्फ के समान सफेद कर सके? ये वही स्पीच है, all the perfumes of Arabia can not sweet in this little hand, उसी तरह, तरह की स्पीच है। Where to serves mercy what confront the visage offence. वो कहता है क्या ऐसी कोई दया, जो दया की भावना होती है वो पापों को कम कर देती है। तो बोले क्या ईश्वर हमारी प्रार्थना को नहीं सुनेगा? क्या ईश्वर जो विशेष ऑफ ऑफेंस है, यानी कि जो मेरा जुर्म का चेहरा है, क्या वो दूर नहीं हो सकता?
तो किंग क्लॉडियस अपने घुटनों पर बैठता है और जो है प्रार्थना करता है। उसी समय हैमलेट जो होता है वो उसके कमरे में प्रवेश करता है उसको मारने के लिए। तो यहाँ पर हैमलेट अपनी पांचवी सॉलिलॉकीज बोलता है। इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं लगा, इसलिए उसको नहीं लिया। तो किंग क्लॉडियस फिर प्रार्थना करके उठता है, तो वो कहता है माय वर्ड्स फ्लाई अप, मेरे शब्द जो हैं वो तो देवताओं तक पहुँच सकते हैं, माय थॉट्स रिमेन बिलो, लेकिन मेरे विचार नीचे रह गए हैं। तो यहाँ पर यह कह रहा है कि मैं प्रार्थना कर रहा हूं तो मेरी प्रार्थना जो है मात्र शब्द मात्र है, क्योंकि मेरे विचार इसी पृथ्वी पर हैं, यानी कि इन्हीं पृथ्वी के सांसारिक सुखों में बसे हुए हैं, मैं इन सांसारिक सुखों को नहीं छोड़ पा रहा हूं। तो ये यही कारण है कि मेरी प्रार्थना जो है वो केवल शब्द मात्र बन के रह गई है, केवल शब्द शब्द ऊपर जा रहे हैं, उनमें गहरे विचार नहीं जा रहे। फिर कह रहा है words without thoughts never to heaven go, और जिन शब्दों में निष्ठा नहीं होती, यानी जिन जिन प्रार्थनाओं में निष्ठा नहीं होती, तो ऐसे निष्ठाहीन या भाव रहित प्रार्थनाएँ जो है देवताओं के पास कभी भी नहीं पहुँच पाती। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीच है और ये आती है। तो ऐसी स्थिति में जब वो प्रार्थना करते हुए देखता है हैमलेट, तो वो उसको मारने का प्लान जो है वो त्याग देता है। बोले अगर मैं क्लॉडियस को इस समय मारूँगा तो सीधे स्वर्ग जाएगा और मैं नहीं चाहता कि इसकी आत्मा स्वर्ग में जाए। तो इसके बाद हैमलेट जो है अपनी माँ के चैम्बर में जाता है और बहुत उल्टी सीधी सुनाता है, बहुत सारी बातें सुनाता है। तो उसकी माँ की स्पीच है, O Hamlet thou hast cleft my heart in twain, तुमने मेरे हृदय को टुकड़े टुकड़े कर दिया है। ये क्वीन जर्ट्यूड हैमलेट से कहती है। एक्ट थर्ड सीन फोर्थ है ये। और फिर यहाँ पर हैमलेट की जो है छठी सॉलिलॉकी है। तो इस सॉलिलॉकी को समझिए कि इसकी सिचुएशन क्या है, कैस कब बोलता है। देखिए हैमलेट रोजनक्रैट और गिल्डनस्टर्न के साथ इंग्लैंड जाने की जाते हैं और रास्ते में नॉर्वे की जो सेनाएँ होती हैं जिसको लीड कर रहा है फोर्टिनब्रास, जो कि नॉर्वे के राजा का भतीजा है, तो वो उसकी सेनाएँ जो है पोलैंड की तरफ बढ़ती हैं और एक छोटी सी ज़मीन के लिए, बहुत छोटे से ज़मीन के टुकड़े के लिए वो आक्रमण करते हैं। तो सेनापति से पूछता है क्या बात है, तो बोले बोले ज़मीन जरूर छोटी है, हालाँकि उसमें बहुत कम वो मिलेगा, लेकिन फिर भी ये सम्मान का सौदा है, हम लोग ज़मीन के लिए नहीं बल्कि अपने सम्मान के लिए लड़ने जा रहे हैं। तो ये बात उसको कचोट जाती है हैमलेट को। तो कहता है how all occasions do inform against me, कि जितने भी जो बातें चल रही हैं, जितने भी मौके आ रहे हैं, छोटी छोटी घटना मुझको धिक्कारती हैं, इन्फॉर्म्स इन्फॉर्म अगेंस्ट मी, जितने भी मौके आ रहे हैं वो मुझको इन्फॉर्म कर रहे हैं, and spur my soul dull revenge, और मेरी आत्मा को इस पर कर रहे हैं, यानी प्रेरणा दे रहे हैं कि मैं बदला लूं, बदला लूं। What what is a man, आदमी क्या है? If his chief good and market of his time, कि उसका जो मुख्य उद्देश्य है, जो सबसे ज़्यादा उद्देश्य है, वो अपने जीवन को खाने पीने में व्यतीत कर कर देता है। But to sleep and feed, खाने और पीने में, आ बीस्ट नो मोर, तो वह इससे ज़्यादा बढ़कर कुछ नहीं है। तो यहाँ भी ये कहना चाह रहा है लाइन में कि जो बातें हुई अभी कि वो जरासी भूमि के लिए लड़ने जा रहे हैं, तो ये सारी बातें मुझे संदेश दे रही हैं कि मुझे भी अपने उद्देश्य का बदला लेना चाहिए, क्योंकि मेरा भी उद्देश्य बहुत बड़ा है। बोले अगर इस व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति के पास कोई उद्देश्य नहीं है और वो अपना जीवन, उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो अपना जीवन खाने और पीने में व्यतीत कर रहा है, तो ऐसा व्यक्ति जानवरों से बढ़कर कुछ नहीं है। और कह रहा है राइटली टू बी ग्रेट, बोले सच में मान महानता इस बात में है, is not to stir without great argument, कि छोटी बात पर लड़ने को तैयार हुआ जाए तो इसमें बहुत बड़ी महानता नहीं है। Rightly to be great is not to stir without great argument, यानी छोटी छोटी बात में अगर झगड़ जाओ तो ये कोई महानता बड़ी बात नहीं है। लेकिन but greatly to find quarrel in straw when honour at the stake, जब मामला सम्मान का हो, जब बात व्यक्ति के सम्मान की हो, उसकी सम्मान पर आँच आ रही हो, तो ऐसे में छोटी छोटी बात पर भी लड़ने को तैयार रहना चाहिए।
ये स्पीच जो है ये भी बहुत आती है, when sorrows come they come not single spices but in battalions. ये क्लॉडियस की स्पीच है जो वो क्वीन जर्ट्रूड से कहते हैं अफेलिया के बारे में, क्योंकि अफेलिया जब आपको पता है कि क्लॉडियस को मार दिया जाता है, यानी कि हेमलेट उसको मार देता है, उसके चैम्बर में छिपा होता है अपनी माँ से जब हेमलेट बात कर रहा होता है तो पर्दे के पीछे पोलोनियस छिपा होता है, तो पोलोनियस को हेमलेट मार देता है। तो उसके बाद ओफेलिया जो है पागल हो जाती है। तब और भाई उसका वो भी उग्र हो जाता है। तब कहते हैं कि व्हेन सोरोस कम, जब मुसीबतें आती हैं, they come not in single spices, तो वो कभी अकेले नहीं आती, बट इन बटालियंस, बल्कि बटालियंस में आती हैं, बिल्कुल फौज के रूप में आती हैं। नहीं, मुसीबतें बहुत सारी एक साथ आती हैं। ये हेमलेट की स्पीच है। देखिए, हेमलेट और लेयर्टीज के बीच एक मुकाबला होना है तलवारबाजी का, एक जो है बैटल होनी है, हल्की सी उसको कहते हैं मुकाबला, द्वंद्व युद्ध होना है। तो उसको हॉरेशियो समझाता है कि भाई हेमलेट तुम मुझसे मत लड़ो, इस मुकाबले से बाहर हो जाओ। बोले हो सकता है कि ये तुमको नुकसान दे जाए, लेकिन हेमलेट कहता है, बोले ये तो मूर्खता भरी बात हुई। बोले अगर मैं पीछे हट जाता हूँ और नहीं लड़ता हूँ तो ये तो मूर्खता भरी बात हुई, अगर मेरी मौत आनी है तो किसी भी तरह आ जाएगी। तो यहाँ पर हेमलेट कहता है नॉट अ विट, विट की स्पेलिंग अलग है क्योंकि विट की स्पेलिंग होती है बी आई टी, बिट, नहीं जरा भी नहीं। बोले नॉट ए बिट, बोले जरा भी नहीं। बी डिफाई ऑग्रू, तो ऑग्रू का अर्थ है यहाँ पर भविष्यवाणी और डिफाई का मतलब घृणा। मैं ऐसी भविष्यवाणी से की अवहेलना करता हूँ, घृणा करता हूँ। मैं ऐसे पूर्व पूर्वाभास जो लगा रहे हो या पूर्व अनुमान लगा रहे हो, मैं उस पूर्व पूर्व अनुमान से घृणा करता हूँ, उस पर ध्यान नहीं देता। बोले there is a special providence in the fall of a sparrow. एक गौरैया जो स्पैरो आकाश में उड़ रही है, उस वो तब तक नहीं गिरेगी जब तक ईश्वर का प्रोविडेंस ना हो, प्रावधान ना हो। बोले सब कुछ ईश्वर की मर्जी पर डिपेंड करता है, किसको मरना है किसको नहीं मरना है ये सब ईश्वर जानता है, क्योंकि ईश्वर बहुत ज़्यादा शक्तिशाली है।
If it be now it is not to come. बोला अगर मौत आनी है तो अभी आएगी, अभी नहीं तो कभी नहीं आएगी। और if it is not to come it will be now. अगर मौत को नहीं आना है तो अब ये नहीं आएगी। If it be now yet it will come. बोले अगर ये अभी नहीं है तो फिर आएगी। बोले मौत को तो आना ही आना है। अगर मुझे मेरी मृत्यु अभी हो रही है तो फिर कल नहीं होगी, वो अभी होगी, उसको टाला नहीं जा सकता। यदि अभी नहीं होनी है तो किसी भी शर्त पे अभी नहीं होगी। द रेडीनेस इज ऑल. बोले तत्परता इसके लिए जरूरी है। बोले मौत से डरना नहीं है, बल्कि मौत के लिए तत्पर होना चाहिए। Since no man has ought, क्योंकि कोई भी व्यक्ति, आउट का मतलब है कोई भी अधिकार रखना, और व्हाट ही लीव्स, कोई भी व्यक्ति इस संसार में कोई चीज छोड़ के जाता है तो उसका इस संसार की किसी भी वस्तु पे अधिकार नहीं होता। What is to leave betimes, तो फिर क्यों हम डरें? बी टाइम्स माने जल्दी मौत से। बोले जब मौत आनी ही है और ये निश्चित है कि मौत पर हमारा अधिकार है नहीं, हम कुछ कर सकते नहीं, तो फिर हम अल्प आयु में मरेंगे या बाद में मरेंगे, इस बात से क्या डरना है। ये बहुत फिलॉसफी है और ये इंडियन फिलॉसफी है। अगली स्पीच है <clears throat> हैमलेट की मरती हुई। मरते समय बोलता है द रेस्ट इज साइलेंस, यानी कि शेष शांति है, यानी कि मैं मृत्यु की चिरस्थायी शांति का स्वागत करता हूँ। कह रहा है टू टेल हिम, उसको बता देना। ये हैमलेट के अंतिम शब्द हैं। हैमलेट कहता है कि फोर्टिनब्रास को डेनमार्क का अगला राजा चुना जाना चाहिए और उसे अब तक जो मेरे साथ हुआ है कि मेरे साथ तुम तो सारी बातें जानते हो, क्योंकि होरेशियो से हैमलेट कहता है कि तुम्हें तो मेरे बारे में सारी पता है, तो ये सारी बातें फोर्टिनब्रास को बता देना। So tell him the occurrence more or less which have solicited, जो मैंने तुमको बताया था वो सारी बातें शुरू से लेके अंत तक बता देना। द रेस्ट इज साइलेंस। इसके बाद वो मर जाता है। और ये फिर फोर्टिनब्रास की स्पीच है। तो कह रहा है the quarry cries on havoc. Quarry का मतलब है यहाँ पर हीप ऑफ डेड बॉडीज, यानी कि मृत शरीरों का ढेर, और हैवॉक माने विनाश।
बोले मृत शरीरों के ढेर जो है काफी विनाश को प्रकट कर रहा है। ओ प्राउड डेथ, हे गर्वयुक्त मृत्यु, what feast is towards in thy eternal cell, कि तेरी एटर्नल सेल में तू कितने शानदार दावतों को उड़ा रही है। यानी कि that thou so many princess at a shot, तूने एक ही प्रहार में, एक ही बार में अनेक राजकुमारों को मार डाला। सो ब्लडी हैज द स्ट्रक, तूने कितना घातक प्रहार किया है। तो इसके बाद प्ले समाप्त हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.